नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। हमें तो अपनों ने लूटा, बेगानों में कहां दम था, हमारी कश्ती वहां डूबी जहां पानी कम था। ये चंद लाइनें Arvind Kejriwal की मौजूदा स्थिति को बयां करने के लिए काफी है, क्योंकि Kejriwal की हालत अब बद से बदतर होती जा रही है। एक बार फिर से Kejriwal अब बुरी तरह से बौखला गए हैं, क्योंकि इस बार उन्हें धोखा देने वाले उनके खुद के अपने हैं, जिसके बाद Kejriwal का बुरा हाल हो गया है। एक के बाद एक झटके Kejriwal को लग रहे हैं और उनके जेल जाने का नंबर भी करीब आ रहा है, जिसकी वजह से Kejriwal लगातार बड़ी मुसीबत में घिरते जा रहे हैं। क्या कुछ है पूरा मामला और अब Kejriwal के दरवाजे पे किस मुसीबत ने दी है दस्तक, हमारे खास शो कच्चा चिट्ठा में इसी का पूरा चिट्ठा खोलेंगे।
Kejriwal को फिर से लगा झटका, अपनों के धोखे से Kejriwal परेशान। गुजरात में डूबी Kejriwal की नैया, 40 से ज्यादा नेताओं ने दिया इस्तीफा।
कट्टर ईमानदारी का परिचय देने वाली पार्टी अब भ्रष्टाचारियों का अड्डा बन गई है। ये कहना गलत नहीं होगा, लेकिन ईमानदारी के नाम पर क्या क्या घोटाले किए हैं उसका कच्चा चिट्ठा अब पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। कट्टर ईमानदारी का ढोंग करते करते खुद को सच्चा देशभक्त बताने वाले कितने राष्ट्रवादी हैं, उसकी पोल अब खुद उन्हीं के चहीतों ने खोल दी है। दरअसल आम आदमी पार्टी और Kejriwal की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। दिल्ली पंजाब के बाद पार्टी ने गुजरात के विधानसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन कर 5 सीटों पर कब्जा किया था। दिल्ली पंजाब के बाद पार्टी ने गुजरात के विधानसभा चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन कर 5 सीटों पर कब्जा किया था, लेकिन अब पार्टी मजबूत होने की जगह पर कमजोर होती जा रही है और पार्टी को कमजोर करने वाले कोई और नहीं बल्कि पार्टी के ही लोग हैं, जिन्होंने पार्टी में रहकर उसके खोखले वादों और दावों को पहचान लिया है और अब किनारा कर रहे हैं। Kejriwal को उस वक्त तगड़ा झटका लगा जब विसावदर पार्टी से आम आदमी पार्टी विधायक Bhupat Bhayani ने Kejriwal के मुंह पर इस्तीफा दे मारा। लेकिन उससे भी बड़ा झटका Kejriwal को उस वक्त लगा जब ये पता चला कि Bhupat Bhayani के इस्तीफा देने के बाद अब तकरीबन 40 पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने पार्टी को अलविदा कह दिया। एक साथ पार्टी से 40 लोगों के जाने से पूरी पार्टी वीरान सी हो गई है और Kejriwal को अब इस पर मंथन करना चाहिए कि आखिर उनके अपने ही भरोसेमंद नेता क्यों पार्टी को अलविदा कह रहे हैं। बात यहीं पर खत्म नहीं होती है। Kejriwal को और झटके लगने तो अभी बाकी हैं, क्योंकि कहानी में ट्विस्ट है। पार्टी के अंदर रहकर नेताओं को पता चला कि Kejriwal जो दावे करते हैं दरअसल वो पूरी तरह से खोखले हैं और इसी को लेकर उन्होंने हैरान करने वाले खुलासे किए, जिससे Kejriwal खुद भी हैरान रह गए।
क्या कुछ बोले पार्टी जिला अध्यक्ष?
आम आदमी पार्टी से अलविदा कहने के बाद पार्टी के नेताओं ने हैरान करने वाले खुलासे किए हैं। दरअसल इस पूरे मामले में आम आदमी पार्टी भरूच के जिला अध्यक्ष Piyush Patel का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने इस्तीफा देने वाले कार्यकर्ताओं पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा, इस्तीफा देने वाले कार्यकर्ता विधानसभा चुनाव के बाद पार्टी में सक्रिय नहीं थे, इसलिए उन्हें नए संगठन में जगह नहीं दी गई। साथ ही उन्होंने पार्टी के लेटर पैड का दुरुपयोग किया है। लेकिन पार्टी के जिला अध्यक्ष ने जो कहा उसमें कितनी सच्चाई है, इसका खुलासा पार्टी छोड़ने वाले नेताओं ने खुद ही बता दी।
राष्ट्रवादी पार्टी नहीं है आप।
हाल ही में Bhupat Bhayani ने विधायक पद से इस्तीफा देने के बाद आम आदमी पार्टी पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि आम आदमी पार्टी कोई राष्ट्रवादी पार्टी नहीं है। मैं लोगों के हित में काम करना चाहता था। मैं एक राष्ट्रवादी आदमी हूं और पहले भाजपा में था। दरअसल गुजरात में आम आदमी पार्टी को लोकसभा चुनाव से पहले ही बड़ा झटका लग चुका है। पार्टी के विधायक Bhupat Bhayani ने पार्टी और विधायक पद से इस्तीफा देते हुए पार्टी पर गंभीर आरोप भी लगाए। Bhupat Bhayani ने कहा कि सिर्फ एक और सिर्फ राष्ट्रवादी विचारधारा के चलते उन्होंने आम आदमी पार्टी को छोड़ने का फैसला किया है और अपने मत क्षेत्र की जनता से चर्चा करने के बाद ये फैसला किया है। बता दें कि अभी विधानसभा चुनाव को सिर्फ एक ही साल हुआ है, तब विधायक के पार्टी छोड़ने से आपकी लोकसभा चुनाव की तैयारी को भी बड़ा झटका लगा है, क्योंकि आम आदमी पार्टी गुजरात में इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। Bhupat Bhayani का कहना है कि वो पहले भाजपा में थे और राष्ट्रवाद के विचारधारा से जुड़े थे। आज भी वो राष्ट्रवाद की विचारधारा की वजह से ही आम आदमी पार्टी छोड़कर भाजपा ज्वाइन करने वाले हैं। भयानी का कहना है कि वो पीएम मोदी के खिलाफ नहीं रह सकते और राष्ट्रवाद विचारधारा से है, इसलिए आम आदमी पार्टी छोड़ने का फैसला किया है। हालांकि वो भाजपा कब ज्वाइन करेंगे उसके बारे में उन्होंने स्पष्ट नहीं किया है। जुड़ेंगे ये बात स्वीकार की। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी चाहेगी तो वो फिर एक बार चुनाव लड़ेंगे। Bhupat Bhayani 14 साल भाजपा में रहे और 2022 के चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी का दामन थामा था। फिर आम आदमी पार्टी के टिकट पर विसावदार बैठक से चुनाव लड़ा और जीतकर विधायक बने। चुनाव जीतने के एक सप्ताह के भीतर उनके इस्तीफे की चर्चा शुरू हो गई, लेकिन उन्होंने ये कहकर बात टाल दी कि मैं मेरी जनता से परामर्श के बाद कोई फैसला लूंगा, और अब एक साल के बाद उन्होंने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया। अब गुजरात विधानसभा में आम आदमी पार्टी के 4 विधायक बचे हैं, जिन पर भी लोकसभा चुनाव से पहले दबाव रहेगा। दरअसल भयानी ने विधानसभा अध्यक्ष शंकर चौधरी को अपना इस्तीफा सौंपा। विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि आज उन्होंने खुद आकर मुझे इस्तीफा दे दिया, जिसे स्वीकार किया गया। विधायक ने इस्तीफे से फिर एक बार गुजरात विधानसभा खंडित हुई है। पिछले कई दशकों से गुजरात विधानसभा में 182 विधायक पूर्ण समय तक नहीं रहते।
हर बार किसी विधायक की मृत्यु या फिर तोड़-जोड़ के कारण ये खंडित होती है।
Kejriwal संजय सिंह को कोर्ट से झटका।
एक तरफ पार्टी के बड़े बड़े नेता पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Kejriwal और संजय सिंह को कोर्ट से झटके लग रहे हैं। दरअसल अभी हाल ही में अहमदाबाद की मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और राज्यसभा सांसद संजय सिंह की याचिकाओं को खारिज कर दिया। दरअसल आम आदमी पार्टी के इन वरिष्ठ नेताओं ने प्रधानमंत्री मोदी की शैक्षणिक डिग्री को लेकर कथित तौर पर टिप्पणी की थी। इसके बाद इनके खिलाफ मानहानि का मामला दायर किया गया है। दोनों नेताओं ने इस मामले में सुनवाई को स्थगित करने की मांग की थी। Additional chief metropolitan magistrate SJ Panchal की कोर्ट ने आप नेताओं के वकीलों की तरफ से दाखिल स्टे याचिकाओं को खारिज कर दिया। कोर्ट ने Kejriwal की उस याचिका पर भी अपने आदेश को सुरक्षित रख लिया था, जिसमें कहा गया था कि उन पर दंड प्रक्रिया संहिता CrPC की धारा 192 के तहत मंजूरी के बिना मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, क्योंकि वो एक लोक सेवक हैं। दोनों नेता पीएम मोदी की डिग्री को लेकर उनके व्यंग्यात्मक और अपमानजनक बयानों के लिए गुजरात विश्वविद्यालय की तरफ से दायर आपराधिक मानहानि के मामले का सम्मान कर रहे हैं। Kejriwal और संजय सिंह ने इस आधार पर मामले की सुनवाई स्थगित करने का अनुरोध करते हुए याचिकाएं दायर की थी कि समन को चुनौती देने वाली उनकी याचिकाएं गुजरात हाई कोर्ट में लंबित हैं और उन पर अगले साल फरवरी में सुनवाई होने की संभावनाएं हैं। स्टे याचिकाओं पर कड़ी आपत्ति जताते हुए गुजरात विश्वविद्यालय के वकील अमित नायर ने कहा कि हाई कोर्ट ने मुकदमे पर कोई रोक नहीं लगाई है और मामले में गवाह कोर्ट में मौजूद हैं। नायर ने इस मामले में अपने अभियोजन को चुनौती देने वाली Kejriwal की याचिका के खिलाफ भी इस आधार पर दलील दी कि चूंकि वो एक लोक सेवक हैं, इसलिए CrPC की धारा 192 के तहत मुकदमा चलने की मंजूरी ली जानी चाहिए। Kejriwal और संजय सिंह ने सत्र अदालत में उनकी पुनर्निरीक्षण याचिका का निपटारा होने तक उनके खिलाफ मानहानि की कार्रवाई पर रोक लगाने के लिए गुजरात हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। कोर्ट ने दोनों नेताओं को ये देखने के बाद तलब किया था कि प्रथम दृष्टया उनके खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा 500 के तहत मामला बनता है। गुजरात हाई कोर्ट की तरफ से प्रधानमंत्री मोदी की डिग्री पर मुख्य सूचना आयुक्त के आदेश को रद्द करने के बाद GU के रजिस्ट्रार Piyush Patel ने दोनों नेताओं के खिलाफ उनकी टिप्पणियों को लेकर मानहानि का मुकदमा दायर किया था। Kejriwal अब बुरी तरह से फंस गए हैं, क्योंकि एक तरफ तो उन पर कार्रवाई की तलवार लटकी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ उनकी पार्टी से लोग लगातार किनारा कर रहे हैं। अब देखना होगा कि आखिर Kejriwal अपनी बिखरती हुई पार्टी को किस तरह से संभालते हैं। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।